बाग सवरक्षन के लिए चागरुपता बढ़ाने के लिए एक वार्षिक उस्तव है जो प्रतिवर्ष 29 चुलाई को आयोजित किया जाता है इस दिन का लक्ष बागों के प्राकुरुतिक आवासों के रक्षा के लिए एक वेश्विक प्रनाली को बढ़ावा देना है और बाग सवरक्षन के मुद्धों के लिए जन्जाग रुपता और समर्थन बढ़ाना है 2010 में रूस में 13 टाइगर रेंच देशों द्वारा सेंट पिटर्स पर खोशना पर हस्ताक्षर के दोरान अस्तित्व में आया था इन टाइगर रेंच देशों की सटकार ने 2022 तक प्राकृतिक आवासों की सुड़क्षा भागों की संक्या को दोगुना करने के लिए सवरक्षन को प्रोसाहित करने का संकल्प लिया था अवैत शिकार और बाग के शरीर के अंगों जैसे हड़ी त्वचा का अवैत व्यापार जंगली बागों के लिए सबसे बड़ा खत्रा है बाग के शरीर के अंगों की मांग ने जंगली बिलिये के अवैत शिकार और तसकरी को बढ़ा दिया है बाग सवरेक्षन वनों के सवरेक्षन का प्रतिक है बाग एक अनुठा जानवर है जो किसी स्वास्त परिस्तिती की तंद्र और उसकी विवितता में महत्वपुर्ण भूमिका निभाता है बाग शिकार द्वारा शाकाहरी जन्तो और उस वनस्पति के मध्य संतुलन बनाए रखने में मदद करता है जिस पर वे भोजन के लिए निर्पर है हम एक बात को सुनेचित करने में भी सहायक है कि हम अधिक समय तक जीवित रहे क्योंकि इस सवरक्षन के परिनाम सरुप हमें स्वच्चहवा, पानी, परागन, तापमान, विनिमय आधिजेसी परिस्तितिक सेवाओ की प्राप्ति होती है बागो के सवरक्षन में पूरे परिस्तितिकी तंत्र का सवरक्षन होता है